बहुत सारे आदमी लोग देखा होगा Delisted कॉइन, इसका मतलब क्या होता है, एंड बहुत सारे आदमी लोग SunCrypto Apps यूज करता है, लेकिन Delisted कॉइन पहले से आपको मैसेज दिया जाता है जी ये वाला कॉइन SunCrypto Apps से गायब हो जाएगा, मतलब इसका डिपॉजिट विड्रॉल टोटली स्टॉप हो जाएगा। लेकिन इसका मैटर जानने से पहले आपको समझ लेना चाहिए, आप किसी भी क्रिप्टो का अंदर डिपॉजिट करने से पहले, किसी भी टोकन का अंदर डिपॉजिट करने से पहले, किसी भी कॉइन का अंदर डिपॉजिट करने से पहले आपको पहले जानना पड़ेगा कौन सा कॉइन सही है, कौन सा कॉइन सही नहीं है, कितना देर तक डिपॉजिट करने से आपको बेनिफिट मिलेगा, कितना साल तक डिपॉजिट करने से आपको बेनिफिट मिलेगा और सेफ्टी है ना नहीं, इसको पहले आपको जान लेना चाहिए। ऑल वर्ल्ड के अंदर टॉप टेन टॉप फाइव का अलावा किसी भी कॉइन का अंदर आप लॉन्ग इन्वेस्टमेंट मत करो, नहीं तो कभी भी कहाँ पे फंस जाओगे आपको खुद को भी नहीं पता होगा, क्योंकि सन क्रिप्टो हो कोई दूसरे कोई एक्सचेंज हो, कभी भी किसी भी कॉइन को डीलिस्टेड करवा सकता है। डीलिस्टेड क्यों करवाता है उसका भी एक बहुत बड़ा रीज़न है, क्योंकि आपको ये बात क्यों मैं बता रहा हूँ उसका भी एक रीज़न है। सन क्रिप्टो ने ऑलरेडी एक मेल में भेजा था कि फाइव जो टोकन है SunCrypto Apps का अंदर, मतलब सन क्रिप्टो एक्सचेंज का अंदर, उसको सन क्रिप्टो से हटा दिया जाएगा। एक्चुअली फाइव टोकन कौन सा है, एक है वन अर्थ, दूसरा है उसी कॉइन, नाम आपको दिखा दे रहा हूँ, देख लेना। एक्चुअली आपको पता होगा कॉइन को क्यों डिसेबल किया जाता है एंड डी डीलिस्टेड किया जाता है। पता है कोई भी कॉइन कोई भी एक्सचेंज का अंदर जब लिस्टिंग होता है तब उसका देखभाल से लेके उसका क्या मूवमेंट चल रहा है, हर नज़र जिस एक्सचेंज का अंदर वो वाला कॉइन लिस्टिंग होता है वो वाला एक्सचेंज ऑलरेडी उसका ऊपर नज़र गड़ा हुआ रहता है। लेकिन आप सुनोगे तो चौंक जाओगे, बहुत सारे बंदे पैसा का लालच में इस इतना सारे कॉइन में डिपॉजिट कर देता है, लेकिन जो अच्छा वाला एक्सचेंज होगा उसका हर टाइम ऑल क्रिप्टो का अंदर, ऑल टोकन का अंदर, ऑल कॉइन का अंदर नज़र पड़ा हुआ रहता है कि कौन सा कॉइन कौन सा गलत मूवमेंट कर रहा है, कौन सा गलत ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में पब्लिक से पैसा लूट रहा है, उसका भी थोड़ा नज़र रहता है। इस टाइप का प्रॉब्लम में जो इस टाइप का प्रॉब्लम में कोई भी टोकन फंसेगा तो उसको डीलिस्टेड कर देगा, यही है पहली बात। नहीं तो जिस एक्सचेंज में कोई भी कॉइन हो, कोई भी एक्सचेंज का अंदर किसी भी कॉइन का कोई गलत मूवमेंट दिखाई देता है तो वो वाला एक्सचेंज उस टोकन को उसका लिस्टिंग से हटा देता है। मतलब आप समझ चुके होंगे, कोई भी टोकन के अंदर डिपॉजिट करने से पहले पहले आप सोच लेना आप कितना दिन के लिए डिपॉजिट करने के लिए आ रहे हो। लॉन्ग इन्वेस्टमेंट करने के लिए आप प्लानिंग करते हो तो आप हमेशा टॉप टेन टॉप फाइव का अंदर डिपॉजिट करना, उसका पीछे में जाओगे तो आप दिमाग में बैठा लेना आप शॉर्ट टाइम के लिए डिपॉजिट करोगे, लॉन्ग इन्वेस्टमेंट मत करना, क्योंकि लॉन्ग इन्वेस्टमेंट करोगे कभी भी आपका जितना सारे पैसा जीरो करके छोड़ देगा आपको खुद को भी नहीं पता होगा, क्योंकि बहुत सारे मार्केट में टोकन पर डे लॉन्चिंग होता है बहुत सारे एक्सचेंज में। कौन सा एक्सचेंज इलीगल क्रिप्टो को, इलीगल कॉइन को आने के लिए उसका दरवाज़ा खुला रखा हुआ है। जिस कॉइन का अंदर डिपॉजिट करोगे बहुत सारे वॉलेटाइल मिलेगा, कभी भी पैसा आपका गायब हो जाएगा, आपको खुद को भी नहीं पता होगा। इसलिए आप कभी भी लॉन्ग इन्वेस्टमेंट करते हो तो टॉप टेन, टॉप फाइव के अलावा किसी का अंदर लॉन्ग इन्वेस्टमेंट मत करना, नहीं तो टोकन के अंदर डिपॉजिट करोगे तो पैसा हराओगे। ये वाला बात मैं क्यों बोल रहा हूँ उसका भी एक रीज़न है, क्योंकि बहुत सारे कॉइन मार्केट में आता रहता है, इसलिए उसका प्राइस भी बहुत ज़्यादा डिफरेंट होता रहता है, क्योंकि कंपटीशन मार्केट ऑलरेडी बन चुका है। इसलिए इस कंपटीशन को बीट करने के लिए जो पहले वाला कॉइन लॉन्चिंग हो चुका है उसका भी एक रीज़न लेके मार्केट में आया था बिजनेस करने के लिए, लेकिन जो नया नया कॉइन आता है उसका नया नया एक पॉलिसी लेके आता है, नया नया बिजनेस करने का टेक्निक लेके आता है, उसके साथ कॉम्पीट नहीं कर पाता है, इसलिए उसका ट्रेडिंग ग्राफ बहुत नीचे में चला जाता है। पब्लिक लोग का जो पैसा डिपॉजिट हुआ है उसका भी बहुत नुकसान हो जाता है। इसलिए कभी भी जितना भी टोकन से देख रहे हो, कॉइन देख रहे हो, टॉप टेन टॉप फाइव के अलावा किसी भी कॉइन के पास आप जाओगे तो आपका पैसा डूबेगा लॉन्ग इन्वेस्टमेंट करने के लिए। इसलिए आप टॉप टेन टॉप फाइव के अलावा जिस भी कॉइन का अंदर डिपॉजिट करने जाओ, किसका भी वीडियो देख लो, आप ध्यान में रखना, शॉर्ट टाइम इन्वेस्टमेंट करने के लिए सोचना, जैसे प्रॉफिट मिलता है वहाँ से निकल जाना, नहीं तो कभी भी आपका बैलेंस जीरो करके छोड़ देगा, आपको खुद को भी नहीं पता चलेगा। क्योंकि बहुत सारे एक्सचेंज ऑलरेडी बता हुआ रहता है जो Delisted कर दिया। Delisted मतलब होता है कोई भी क्रिप्टो बिना मनमर्जी में उसका काम करता है, इलीगल एक्टिविटी करता है, तब वो वाला एक्सचेंज उसको Delisted करके छोड़ देता है। क्योंकि बहुत सारे जो अच्छा अच्छा क्रिप्टो एक्सचेंज है वो वाला काम ऐसे ही करता है, जो कॉइन जो टोकन ज़्यादा मनमानी करता है, ज़्यादा नखराबाजी दिखाता है, कोई ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में कोई गड़बड़ी करता है तो उसका नज़र में आ जाता है, तब उसको Delisted करके छोड़ देता है। हाय गाइस, जो लोग क्रिप्टो में इन्वेस्ट कर रहे हो ये वाला वीडियो ध्यान से देख लेना। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।